हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। ठंड का मौसम है तो आज मैं आपके लिए हरे मटर की कचौड़ी और आलू की सब्ज़ी की recipe लेके आई हूँ। recipe को अंत तक देखें और recipe पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो हरे मटर की कचौड़ी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने आटा लगा के तैयार कर लिया था। तो मैंने हाफ़ आटा और हाफ़ मैदा लिया है। आप चाहें तो पूरा आटा या पूरा मैदा भी ले सकते हैं। उसमें एक चम्मच अजवाइन और एक चम्मच मैंने नमक डाल के मिला दिया है। और यहाँ पे मैंने रिफाइंड ऑयल का मोइन किया था। आप चाहें तो देसी घी से भी मोइन कर सकते हैं। मोइन हमें अच्छी तरह से करना है। जितनी अच्छी तरह से मोइन करेंगे कचौड़ी उतनी ज़्यादा खस्ता और फ्लेकी बनेगी। तो दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह से मोइन करने के बाद मुट्ठी बना के देखेंगे। अगर वो शेप ले लेगी तो मोइन बिल्कुल सही है। तो देखिए मोइन इतना ही होना चाहिए कि मुट्ठी बनाए तो वो शेप ले ले। इस तरह से जो है कचौड़ी अच्छी बनती है और खस्ता बनती है। तो देखिए इसे नॉर्मल पानी से ही मैंने इसका आटा लगा के तैयार कर लिया था। इसका बहुत सख्त आटा लगा के तैयार नहीं करना है। जिस तरह से हम पूड़ी के लिए, कचौड़ी के लिए लगाते हैं, हल्का सा सॉफ्ट रहेगा। रोटी से थोड़ा सा सख्त और पूड़ी से हल्का सा नरम आटा लगा के तैयार करना है। तो देखिए बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाना है, इसी तरह से इसका आटा लगा के तैयार कर लेना है। तो देखिए इसी तरह से इसका आटा लगा के मैंने तैयार कर लिया है और इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे ताकि आटा थोड़ा सेट हो जाए, उसके बाद बनाएंगे। तो चलिए स्टफिंग भी बना लेते हैं। तो हरे मटर लिए हैं मैंने सीजन वाले और इसमें कढ़ाई में मैंने लिया है सरसों का तेल। आप अपने पसंद से कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए दो छोटी चम्मच के करीब मैंने सरसों का तेल लिया है और यहीं पे मैंने मिला दिया है मटर। ये हरे वाले सीजन वाले मटर हैं तो इसे पकने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता, पाँच से सात मिनट में ये मटर बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएंगे। तो देखिए यहीं पर मैंने मिलाया है स्वाद के हिसाब से नमक। इसमें मैंने हींग भी मिलाया था, हींग वाली क्लिप मिक्स हो गई है। आप मटर जब भी बनाएं तो उसमें हींग अच्छी मात्रा में डालें। देखिए इसे ढक के पकने देंगे जब तक कि मटर सॉफ्ट हो जाए। मटर होने के बाद मैंने इसे मिक्सी में पीस लिया था ठंडा होने के बाद, और मैंने हरा लहसुन और चार हरी मिर्च को मैंने दो चम्मच मैंने यहाँ पे उसका दरदरा सा पीस के पेस्ट बना के डाला है। मटर को आप बहुत ज़्यादा ठंडा भी कर देंगे तो फिर उसे पीस नहीं पाएंगे, वो पीसेगी नहीं। तो जब मटर हल्का हल्का गर्म हो तभी आप उसे पीसें। और इसमें मैंने हरे वाले लहसुन जो पत्ती वाली होती है और चार हरी मिर्च को पीस दिया था और उसे मैंने दो बड़े चम्मच के करीब यहाँ पे यूज़ किया है। अगर आप और कोई मसाले यहाँ पे यूज़ करते हैं तो आप मिला सकते हैं। हमारे घर पे ऐसे ही बनती है तो मैंने ऐसे ही बनाई है और ये कचौड़ी खाने में बहुत अच्छी लगती है। तो इस कचौड़ी को हम आलू की सब्ज़ी के साथ सर्व करेंगे। तो मैंने आलू की सब्ज़ी बनाई थी तो उसकी recipe में मैं आपको फटाफट से दे देती हूँ। तो देखिए मैंने गैस पे कढ़ाई रखी है और उसमें लिया है मैंने फिर से सरसों का तेल और दो तेज़पत्ते को मैंने इस तरह से हाथों से तोड़ के डाला है और चार सूखी मिर्च ली है और इसमें हींग डाला था मैंने आधे चम्मच के करीब और एक चम्मच के करीब मैंने लिया है पंचफोरन। पंचफोरन से इस सब्ज़ी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो पंचफोरन को भूनने देंगे, जब अच्छी खुशबू आने लगेगी तो उसके बाद जो हमने तीन टमाटर आपको दिखाए थे उसे मैंने मिक्सी में पीस लिया था और उसे मैंने यहाँ पे मिला दिया है। तो यहीं पे मिलाएँगे हम हल्दी। तो एक चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर मिलाया है। आप चाहे तो लाल मिर्ची का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने हरी वाली मिर्च यूज़ की थी और स्वाद के हिसाब से मैंने नमक मिलाया है इसमें। और एक चम्मच है ये सब्ज़ी मसाला, आप चाहें तो जीरा पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी इस सब्ज़ी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मसाले भुन गए थे तो मैंने यहाँ आलू को भी मिला दिया है और मसाले के साथ आलू को एक से डेढ़ मिनट तक मैंने भून लिया था और हरी मिर्च को भी मैंने यहाँ पे मिला दिया है बीच में से स्लिट करके। तो देखिए आपको जितना तीखा पसंद हो उस हिसाब से आप मिर्ची कम ज़्यादा कर सकते हैं। मसाले अच्छी तरह से भुनने के बाद मैंने इसमें पानी मिलाया है। ये आलू उबले हुए हैं तो इसकी ग्रेवी थोड़ी ठंडी होगी तो ठीक हो जाएगी। तो मैंने उसी हिसाब से पानी डाला है और जो बड़े बड़े से आलू हैं उसे मैंने इसी तरह से तोड़ लिए हैं। देखिए ग्रेवी बिल्कुल रेडी है, इसे ढक के एक उबाल आने देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच कसूरी मेथी को हाथों से इस तरह से क्रश करके मिलाया है। कसूरी मेथी से सब्जी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है और थोड़ा सा मैंने सोया मिलाया है। सोया और धनिया सीजन में बहुत अच्छे मिल रहे हैं तो यहाँ पे मैंने एक थोड़ा सा सोया मिलाया था और एक से डेढ़ मिनट पकने के बाद मैंने यहाँ पे हरे धनिया से इसे फिनिश किया है। और हमारी सब्जी बिल्कुल सिंपल वाली लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, ये पूरी के साथ ये सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। आप इस तरह से भी इस सब्ज़ी को भी बना के खा सकते हैं। जब भी आप सिंपल सब्ज़ी बनाएं तो यह सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बन के तैयार होती है। तो सब्ज़ी हो गई है रेडी। तो चलिए कचौड़ी बना लेते हैं। तो देखिए रसगुल्ले के साइज़ का मैंने एक छोटा सा बॉल लिया है आटे का और इसे इस तरह से कर लेंगे। छोटी कटोरी का शेप इसे दे देंगे। आप चाहें तो इसे बेल के भी स्टफिंग को इसमें भर सकते हैं। तो देखिए मैंने इस तरह से शेप दे दिया है कटोरी की तरह और इसमें बहुत ज़्यादा स्टफिंग नहीं जाती है, इतना ही स्टफिंग, ना बहुत ज़्यादा कम ना बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा स्टफिंग कर देने से फिर ये फट जाएगी। तो देखिए इसी तरह से इतना ही स्टफिंग इसके लिए सही है और इसे बंद कर देंगे इस तरह से। और इसे हम बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलेंगे, कचौड़ी है तो थोड़ी हल्की सी मोटी रहेगी, बहुत ज़्यादा मोटी नहीं, हल्की सी मोटी रहेगी। तो देखिए इसी तरह से थोड़ा सा हाथों से फैला दिया है। गैस पे रखी है मैंने कढ़ाई है, उसमें मैंने लिया है रिफाइंड ऑयल। साथ साथ ऑयल भी गर्म होता रहेगा और इसे मैं बेल के भी तैयार कर लूँगी कचौड़ियों को। तो देखिए थोड़ा सा ऑयल लगा के बेलेंगे तो बहुत अच्छी तरह से कचौड़ियाँ जो हैं बिल जाती हैं। तो देखिए इसी तरह से इतनी बड़ी बड़ी से मैंने कचौड़ियाँ बेली हैं और इसे मैंने बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेला है, रोटी से हल्का सा मोटा रखेंगे। तो तेल को मैंने चेक किया है, बिल्कुल सही है। हल्के गर्म तेल में हम इन कचौड़ियों को फ्राई करेंगे। मीडियम हॉट ऑयल होना चाहिए आपका और मीडियम टू लो फ्लेम पर ही हम इन कचौड़ियों को फ्राई करके तैयार करेंगे। इसमें थोड़ा टाइम लगता है लेकिन ये कचौड़ियाँ बहुत ही ज़्यादा खस्ता और करारी बनती हैं और ये मटर की कचौड़ी ठंड के मौसम में बहुत ही अच्छी लगती है। आप लोग भी ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए एक कचौड़ी मेरी फ्राई हो गई है। इसी तरह से अच्छा कलर आने तक हम इन कचौड़ियों को फ्राई कर लेंगे।
तो एक कचौड़ी हो गई है तो चलिए फटाफट से दूसरी कचौड़ी भी फ्राई करके निकाल लेते हैं। उसके बाद मैं आपको प्लेट करके भी दिखाऊँगी। तो देखिए इसी तरह से दोनों तरफ से अच्छी तरह से कलर आने तक इन कचौड़ियों को हमें पलट पलट के फ्राई कर लेना चाहिए कर लेना है। तो देखिए दोनों ही कचौड़ियाँ कितनी अच्छी तरह से फूली हैं और इस तरह की कचौड़ी बहुत अच्छी लगती है ठंड के मौसम में। कचौड़ियाँ हो या पूड़ी, हर किसी को ही बहुत अच्छी लगती है। तो देखिए मैंने प्लेट करके भी आपको दिखा दिया है। साथ ही मैंने आलू की सब्ज़ी रखी है, थोड़ी सी मिर्ची की अचार और एक गुड़ रखा है मैंने। एक कचौड़ी को मैं आपको तोड़ के भी दिखाऊंगी कि कितनी अच्छी और खस्ता बनी है कचौड़ी और स्टफिंग इसमें कितनी अच्छी तरह से हुई है। तो देखिए कचौड़ियाँ बहुत ही अच्छी बनी है, खाने में भी अच्छी लग रही थी। तो चलिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए कितनी खस्ता बनी है और इसमें स्टफिंग कितनी अच्छी तरह से हुई है। आप लोग भी इन कचौड़ियों को ज़रूर TRAI करें, आप लोगों को भी बहुत अच्छी लगेगी। वीडियो और recipe पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं मिलूंगी आपसे और एक अच्छी सी recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।